Diwali आने वाली है। Diwali पर हम सब अपने घरों को अच्छे से सजाते हैं, घर की साफ़ सफाई करते हैं। Diwali पर हम सब माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं और धन धान्य और स्वास्थ्य की कामना करते हैं। ऐसे में अगर मैं आपको एक ऐसे प्लांट के बारे में बताऊँ जिसे मनी मैग्नेट कहा जाता है, जिसको लगाने से आपका घर धन से भर जाएगा, आप माला माल हो जाएंगे। है ना कमाल की बात? तो चलिए देखते हैं इस प्लांट के बारे में। feng shui में इस प्लांट को good luck plant कहा जाता है। इसे मनी मैग्नेट भी कहा जाता है क्योंकि कहते हैं कि ये मनी को अट्रैक्ट करता है। माना जाता है कि इसे अपने घर में लगाने से घर के आपसी रिश्तों में मिठास बढ़ती है और घर में भरपूर धन धान्य आ जाता है, घर धन से भर जाता है, सुख समृद्धि आती है। ऐसा है ये चमत्कारी प्लांट। तो इसे तो घर में होना ही चाहिए। क्यों ना इस Diwali 2020 में हम अपने घर में इस प्लांट को लगाएं। कहते हैं इस प्लांट को साउथ ईस्ट डायरेक्शन में आपको लगाना चाहिए। ये एक कंप्लीट इंडोर प्लांट है। कोई भी इंडोर प्लांट कम्प्लीटली इंडोर नहीं होता, थोड़ी बहुत रोशनी उसे चाहिए ही होती है। तो इस प्लांट को भी आप उस एरिया में रखें जहाँ पे सेमी शेड पड़ती हो, पूरा पूरा धूप चाहे ना भी पड़ती हो पर दिन में तीन चार घंटे की धूप आती हो या कम से कम रोशनी आती हो। इस प्लांट को कैसे लगाना है, क्या है इस प्लांट का नाम, उसके बारे में हम देखेंगे। This is Swati, welcome to Nature Treasure. चलिए जानते हैं इस कमाल के प्लांट के बारे में। इसका नाम है jade plant. इसे जेड कहते हैं, good luck plant कहते हैं। feng shui में इसका बहुत आ, काम होता है, बहुत लोग इसे मानते हैं क्योंकि feng shui जो है वो यूज़ करते हैं नेचुरल जो प्लांट्स हैं उनकी एनर्जीज़ को। कहते हैं ये नेगेटिव एनर्जीज़ आपके घर से दूर रखता है और पॉजिटिव एनर्जी आपके घर में ये लाता है। इसके जो पत्ते हैं वो हार्ट शेप जैसे दिखते हैं और उसी रीज़न से कहा जाता है कि ये घर के आपसी रिश्तों को एकदम सुधार देते हैं। अगर आपको घर में कोई भी इशू है तो इस प्लांट को आप अपने घर में रखिए, अपने बेडरूम में रखिए, अपने वर्क प्लेस पे रखिए और सबसे अच्छी बात, ये बहुत सुंदर दिखता है। आइए देखते हैं इसको लगाते कैसे हैं। ये बहुत इजीली लग जाता है। अपनी सिज़र्स को आप सैनिटाइज़ कर लीजिएगा यूज़ करने से पहले। उसके बाद में इसकी एक छोटी सी टहनी आप काट लीजिए, jade plant की छोटी सी टहनी काट लीजिए। अगर नहीं है तो पास की नर्सरी में आपको कहीं से भी ये मिल जाएगा। अपने आसपास देखिए, बहुत कॉमन प्लांट है, इजीली अवेलेबल होता है हर जगह। इस छोटी सी जो टहनी है उसी से ये लग जाता है। इसकी soil mix कैसी चाहिए? क्योंकि ये सक्यूलेंट फैमिली से बिलोंग करता है, ये अपनी स्टोर करता है अपनी पत्तियों में, तो हमें जो इसकी सॉइल है वो सैंडी रखनी है। आपकी उसके अंदर वर्मी कंपोस्ट और सैंड, इन तीनों के मिक्सचर को आप एक गमले में डाल लीजिए, अपने पॉट में रख लीजिए और उसके बाद में एक उसके बीच में छोटा सा होल कर लीजिए। बस यही चाहिए इसके लिए, बहुत ज़्यादा केयर नहीं है, आराम से एक टहनी से ही लग जाता है। कहीं से भी टहनी ला के लगा दीजिएगा, ये अच्छे से चल जाएगा। बाकी हर नर्सरी में ये अवेलेबल होता है प्लांट। और इसकी जो नीचे की लीव्स हैं, ये देखिए जो नीचे वाली लीव्स हैं उसे आप इसको कट कर दीजिए, निकाल दीजिएगा। क्योंकि हम जब भी आ, किसी भी टहनी को propagate करते हैं, किसी भी प्लांट को हम टहनी से propagate करते हैं, उसकी स्टेम लगाते हैं, हमें नीचे नहीं होती है, हम खाली स्टेम को, ताकि वहाँ से रूट निकल सके, खाली स्टेम को उसके अंदर लगाएंगे, मिट्टी में डालेंगे, हम लीव्स को मिट्टी में नहीं डालते हैं। तो इसकी हमने ये लीव्स हमने निकाल दी हैं। अब इसको हम जो हमने छोटा सा होल बनाया था मिट्टी में, वहाँ पर हम लगा देंगे। ये जो छोटा सा प्लांट है, ये गिफ्ट देने के लिए भी बहुत काम आता है। आप अपने छोटे-छोटे से जो पॉट्स हैं घर में, आप उसमें यूज़ कर सकते हो। आप उसमें ऐसे ही टहनियाँ लगाकर और गिफ्ट कर सकते हैं। उससे भी, इसको गिफ्ट करने से भी गुड लक आता है। तो जैसे हमारे हिंदू धर्म में कहते हैं कि तुलसी को गिफ्ट करना चाहिए, ऐसे ही jade plant को भी गिफ्ट करने की बहुत मानता है। तो आप गुड लक के लिए इस Diwali पे jade plant को अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को जैसे Diwali गिफ्ट देते हैं, तो आप jade plant को एज अ गिफ्ट आप दे सकते हैं। आपको सिर्फ अपने कुछ jade plant की टहनियाँ काटनी हैं और उन्हें डिफरेंट डिफरेंट पॉट्स में ऐसे ही लगा देना है। वो बहुत इजीली चल जाता है। ये देखिए, ये प्लांट वन मंथ ओल्ड है, वहाँ से वन मंथ में ये प्लांट इतना ग्रो कर जाता है, बहुत इजीली ग्रो करता है। आप देखो इसकी टहनी भी मोटी हो गई, इसकी स्टेम कितनी अब थिक हो गई है। वन मंथ के अंदर ये इतना ग्रो कर गया है। अब मैं आपको इसके बारे में और बताती हूँ कि इसकी कंडीशंस क्या होती है, इसको क्या चाहिए। कि सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट बात, इसे पानी बहुत कम चाहिए, क्योंकि ये सक्यूलेंट फैमिली से बिलोंग करता है, ये पानी बिल्कुल सहन नहीं करता। सिर्फ एक ही केस में ये मरता है प्लांट, वो है ओवर वाटरिंग।
इसको पानी आप तभी दीजिए जब आपको लगे कि बिल्कुल मिट्टी सूख गई है, तभी इसको पानी देना है, अदरवाइज़ इसको पानी नहीं देना। एक हफ्ते में एक बार भी देंगे विंटर्स में तो चलेगा, और ज़्यादा पानी इसे नहीं चाहिए, अपने आप बढ़ता रहता है। बहुत शांत, बहुत ही अच्छा प्लांट होता है, बड़ा ही प्यारा बच्चा है। आप इसको अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, ज़्यादा डिमांड्स नहीं है इसकी। ये देखिए, ये मेरा छः महीने पुराना है जेड। <clears throat> इसको मैंने हैंगिंग में लगाया है। अगर मैं इसकी कटिंग जो है वो साइड से करती रहती तो ये बॉन्साई बन जाता। और ये देखिए इसकी स्टेम मोटी हो गई है, आप देख सकते हैं इसकी स्टेम ऑलरेडी मोटी हो गई है। और अगर आप इसको ऊपर से काटते रहेंगे तो ये नीचे की ओर बढ़ेगा, ऐसे आपका हैंगिंग के लिए ये परफेक्ट हो जाएगा। तो अगर आपको बोनसाई बनाना है, इसकी साइड की आप कटिंग से प्रूनिंग करते जाइए, और अगर आपको इसे हैंगिंग में करना है तो ऊपर से कटिंग करते जाइए। दोनों ही सूरतों में ये बहुत ही अच्छा चलता है, बड़ा ही इजी है इसको लगाना और इसको मेंटेन करना। ये सौभाग्य लाता है, आपके घर में धन वृद्धि करेगा, health लाएगा, और उससे भी अच्छा है ये आपके गार्डन को चार चांद लगा देगा, आपके घर को, आपके गार्डन को बहुत सुंदर बना देगा। मैंने बहुत सारे jade plant अपने घर में लगाए हुए हैं। ये बहुत पुराना प्लांट है और बहुत ही अच्छा चल रहा है। इस प्लांट से मैं ढेर सारे और प्लांट्स बना चुकी हूँ। डिफरेंट डिफरेंट जो हैं मैंने पॉट्स में वो लगाए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने हैंगिंग में यूज़ किए हैं प्लांट्स। एक हम जेड का है, दूसरा प्लांट है हमारा फ्लावर का, उसके बाद में फिर से जेड का है। और ऐसे ही आ, मेरे पास में ये फाइव हैंगिंग में है jade plants, और मैं एक मेरा बॉन्साई बनाने के लिए मैंने रखा हुआ है। बाकी बहुत सारे प्लांट मैंने गिफ्टिंग पर्पस के लिए भी रखे हैं। आप देख सकते हैं धीरे धीरे ये जो जेड की लड़ियाँ हैं पूरी नीचे तक आ जाएंगी और ये बहुत सुंदर दिखेगा। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको ऐसा दिखने में, छः महीने या एक साल इसका मैक्सिमम है कि आपको ये लुक इसका आराम से मिल जाएगा। और क्योंकि इसकी कोई ख़ास रिक्वायरमेंट नहीं है तो इजीली ये चल जाता है। तो आप ज़रूर लगाइए अपने घर में, इस Diwali पे अपने घर में ये प्लांट आप ज़रूर लेकर आइए। मैं प्रे करती हूँ, आशा करती हूँ कि आपकी Diwali बहुत अच्छी जाएगी। आपके घर में भी jade plant सुख समृद्धि और धन धान्य लेकर आएगा। अगर आपको ये jade plant की कटिंग चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में लिखिए, प्लीज़ हमारे वीडियो को शेयर कीजिए और मेंशन कीजिए कि आपको ये चाहिए। और हमारे फेसबुक पे आप अपना एड्रेस भेज सकते हैं, मैं आपको इसकी कटिंग भेज दूंगी।
जितना अच्छा इसको लगाना होता है, उतना ही अच्छा होता है गिफ्ट करना। तो हमें बताइए अगर आपको भी ये jade plant की कटिंग चाहिए तो प्लीज़ कमेंट और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। जितना शेयर करेंगे उतनी अवेयरनेस होगी और उतना ही ज़्यादा हमारा jade plant और हमारी समृद्धि बढ़ेगी। तो प्लीज़ कीप शेयरिंग और हमारे वीडियोस को यूं ही लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सबसे इम्पॉर्टेंट बेल आइकन ज़रूर बजाइएगा। Thanks for watching.